टोटल यूटिलिटी में समझा लेते हैं। टोटल यूटिलिटी में समझा लेता हूँ, उसमें कोई मसला नहीं है। जी, बाकी कोई सवाल? ठीक है दाऊद, मैं वो रिपीट करता हूँ भाई, वो जी। बाकी कोई किसी को कोई कंफ्यूजन
नो सर.
ठीक है। ठीक है, मैं डायग्राम में समझा लेता हूँ। ठीक है, सिर्फ़ डिफिनीशन ज़रा फिर मैं ये स्लाइड आप लोगों के साथ शेयर कर लूँगा। ये डिफिनीशन फिर आप लोगों ने इधर से वो फिर वो आप लोग लिख लेंगे। ठीक है जी। कल हम पढ़ रहे थे law of diminishing marginal utility और हमने पढ़ा था कि जैसे जैसे एक कंज्यूमर या एक पर्सन एक गुड्स के यूनिट्स कंज्यूम करता जाएगा तो हर जो एडिशनल यूनिट होगा वो उसको लेस यूटिलिटी देगा प्रीवियस या प्रायर वन के मुताबिक। ठीक है जी? सो जैसे जैसे हम नंबर ऑफ़ यूनिट्स कंज्यूम करते जाएँगे, शुरू में हमें बेनिफिट्स या सेटिस्फेक्शन ज़्यादा मिलता जाएगा, लेकिन जैसे जैसे हम उस गुड्स के ज़्यादा यूनिट प्रोड्यूस करते जाएँगे तो एडिशनल यूनिट जो हमें जो एडिशनल यूटिलिटी देगा, यानी मार्जिनल यूटिलिटी देगा, वो कम होती जाएगी। क्लियर? तो इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं थी ना भाई मेरे? आगे जाके फिर मैं थोड़ा सा वो डायग्राम आपको समझा लेता हूँ। जी तो दाऊद भाई मेरे, इस तरह था कि एक होती है टोटल यूटिलिटी एक होती है मार्जिनल यूटिलिटी टोटल यूटिलिटी जितने भी नंबर ऑफ़ यूनिट्स हम कंज्यूम करेंगे और उससे जो टोटल बेनिफिट्स हमें मिलेगा, उससे हम कहते हैं टोटल यूटिलिटी फॉर एग्जांपल अगर इधर आप देख लो तो इधर मैंने ज़ीरो यूनिट्स प्रोड्यूस किया सो नो यूटिलिटी ठीक है? लेकिन जब मैंने एक यूनिट प्रोड्यूस किया सॉरी एक यूनिट कंज्यूम कर लिया आइसक्रीम का तो मुझे टोटल यूटिलिटी मिली 80 और ये मेरे पास मार्जिनल यूटिलिटी भी थी। क्यों? क्योंकि 80 से अगर मैं ये माइनस करूँगा काइंडली म्यूट कर लें यार। काइंडली आप लोग म्यूट कर लें ताकि कंफ्यूजन ना हो। मैंने म्यूट किया सबको। तो काइंडली रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप भी म्यूट कर लें। ठीक है जी। अब जब मैंने दो आइसक्रीम कंज्यूम कर लिए तो मुझे मिल गई टोटल यूटिलिटी 120 ये टू आइसक्रीम्स की। ठीक है ना? टोटल यूटिलिटी मुझे मिली 120 लेकिन मुझे एडिशनल यूनिट जो सेकंड आइसक्रीम था, जो सेकंड वन था, जो दूसरा था, उसने मुझे टोटल यूटिलिटी कितनी मार्जिनल यूटिलिटी कितनी दे दी? जब मैं 120 से 80 माइनस कर लूँगा तो मुझे ये फिगर अचीव हो जाएगा, ठीक है, ये वाला। अब जब तीन आइसक्रीम यूज़ कर लिए ठीक है? तो उसकी टोटल यूटिलिटी थी 140 तीनों के इकट्ठा। जब मैंने एक, दो, तीन, जब तीन आइसक्रीम यूज़ किए दाऊद तो मुझे मिल गई टोटल यूटिलिटी 140 लेकिन थर्ड वन ने मुझे कितनी, कितना बेनिफिट दे दिया थर्ड वन ने? थर्ड वन ने मुझे 20 जब मैं 140 से ये माइनस करूँगा 120 तो मुझे मिला 20 अब फोर्थ सॉरी जब चारों ने इकट्ठे, जब फोर आइटम्स जो फोर आइसक्रीम थे, उसने कंबाइंड टोटल यूटिलिटी मुझे दे दी 150 लेकिन फोर्थ वन ने, चौथे ने कितनी दे दी? जब मैंने 150 से 140 माइनस किया तो ये 10 ठीक है जी। फाइव जो आइसक्रीम थे, उसने मुझे टोटल यूटिलिटी कंबाइंड करके मुझे 150 दे दी, ठीक है। लेकिन फिफ्थ वन ने मुझे ज़ीरो यूटिलिटी दे दी। क्यों? क्योंकि मैं 150 से 150 माइनस करूँगा तो ज़ीरो आ जाएगा। और इसको कहते हैं सेचुरेशन पॉइंट। सेचुरेशन पॉइंट वो पॉइंट होता है कि जब बंदा फुल हो जाता है, हम कहते हैं यार मार्केट सेचुरेटेड है, मार्केट मीन मार्केट फुल है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं कोई आइटम यूज़ करूँगा या कोई आइसक्रीम या कोई गुड्स यूज़ करूँगा वही आइटम, तो वो मुझे नेगेटिव यूटिलिटी देगा। कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल जब सिक्स आइसक्रीम मैंने कंज्यूम की तो उसने ना मुझे कंबाइंड 145 दे दी, ठीक है, लेकिन सिक्स वन ने मुझे ना नेगेटिव यूटिलिटी दे दी, नेगेटिव। क्लियर जी? तो इधर आप लोग देखें कि मैक्सिमम पॉइंट मैं किस पॉइंट पे हूँ, मैक्सिमम पॉइंट सेचुरेशन पॉइंट पर, और सेचुरेशन पॉइंट वो पॉइंट होता है जिधर आपकी मार्जिनल यूटिलिटी ज़ीरो जबकि आपकी टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम लेवल पे होती है, इसको कहते हैं सेचुरेशन पॉइंट। अभी क्लियर है दाऊद जी? एनीवन जी जी दाऊद। तो ऑब्जेक्टिव्स के लिए ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। वो पूछ सकता है यार कि law of diminishing marginal utility में सबर कर, हाँ, जी हाँ सब मैं हर साहब को अनम्यूट करता हूँ भाई, सबर कर, ठीक है, कि वो पॉइंट कि जिधर आपकी मार्जिनल यूटिलिटी ज़ीरो और टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम होती है, वही आपका सेचुरेशन पॉइंट, और उधर आपकी टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम होगी, उस पॉइंट के बाद वो आपका गिर जाएगा, आपकी टोटल यूटिलिटी गिर जाएगी, ठीक है ना।
जी हारिस पूछे पूछे।
जी सर। जी सर मेरी आवाज़ आ रही है सर?
जी जी आ रही है पूछे।
सर जैसा कि सर ये टेबल हमें बता रहा है कि पहले जो है ना मार्केट स्पेयर कैपेसिटी में था सही है सर? और फिर जाके वो सेचुरेटेड पॉइंट में जाके सही है सर?
स्पेयर कैपेसिटी में नहीं था ना भाई मेरे। स्पेयर मार्केट के नहीं हम एक कंज्यूमर के रेफरेंस से बात करेंगे ना।
जी। सही है सर। तो सर कंज्यूमर के रेफरेंस से सर जैसा कि हम कह रहे हैं कि सर ये हम ये हमारा एक एजम्पशन होता है और इसका जो है ना हम प्रैक्टिकली ये मेज़र नहीं कर सकते लेकिन ये हम एजम्पशन की बुनियाद पे कह रहे हैं कि ये यूटिलिटी इतनी है और इतनी है सर सही है सर?
ठीक है ना भाई? जी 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 जी। सवाल क्या?
तो सर ये सर ये ये सेचुरेशन पॉइंट सर एक ही दफा में सर हम अटेम्प्ट कर सकते हैं नहीं सर?
जी।
जैसा कि सर
बस हाँ जब हाँ जी पूछिए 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 वाह
जी जी। जैसा कि सर अगर वेदर कंडीशन है और एक आइसक्रीम सर हमने खा लिया वो सख्त गर्मी थी उस वक्त सही है सर?
हम्म हम्म
और जो है ना वो दोपहर के बारह बजे और फिर जो है ना वो वेदर अच्छी हो, हो गई बादल आ गए या बारिश हो गई सही है सर? और फिर हम दूसरा आइसक्रीम खाएँ तो सर उसे हमारी जो है ना वो सेटिस्फेक्शन वो उसी तरह जो है ना वो पूरी नहीं हुई जैसा जैसी पहली दफा हुई है सर।
हम्म हम्म, जी।
तो सर पहली अटेम्प्ट में अगर हम सेचुरेशन पॉइंट पे पहुंच जाए तो ऐसा पॉसिबल हो सकता है या नहीं सर?
नहीं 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 पहले पॉइंट पे नहीं पहुंच सकते ना। पहले पॉइंट में तो उसने आपको मदद दिया जब दूसरा आइसक्रीम का आप खाओगे ना तो या तो आप बिल्कुल नेगेटिव यूटिलिटी में चले जाओगे या सिचुएशन पर लेकिन पहले अटेम्प्ट में आप नहीं जा सकते।
जी जी। जी।
वो आपको थोड़ा थोड़ा देगा ना सिचुएशन पॉइंट वो पॉइंट होता है कि यार बंदा वो ना वो पुश्तों में कहते तर मरे मरे पूरे फुल फुल जी जब ठीक है ना जब वो बिल्कुल उसके बाद वो एंजॉय खाएगा तो उसको ना वो डिससेटिस्फेक्शन मिलेगी उसको मतलब वो बोझ होगा उसकी तबीयत नासाज होगी वो।
सही है। यस सर। यस सर वो
ठीक है ना लेकिन कुछ चीज है कि वेदर और ये चीजें वो आपकी कांस्टेंट रहेगी। सही है भाई? और एक कंटिन्यूस कंजम्पशन होनी चाहिए कंटिन्यूस कंजम्पशन ये नहीं कि आपने गर्मी थी तो आपने एंजॉय किया और फिर वो तो वेदर चेंज हुआ तो इतना इस तरह नहीं होता भाई। ठीक है कंटिन्यूस
यस सर वो एजम्पशन में सर कंटिन्यूस है लेकिन सर ये ये वेदर वाला सर मेरा क्वेश्चन था तो सर क्लियर हो गया सर अभी।
सही है। नहीं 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 ठीक है ठीक। जी तो ये पॉइंट्स क्लियर है ना सबको? अब हम डायग्राम को सम जी जी भाई।
Excuse me sir. सर ये अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करता है कि कंजम्पशन पे डिपेंड करता है?
पूछे किस चीज की अवेलेबल कंजम्पशन पर डिपेंड है। एक चीज आपके पास अवेलेबल है आप कंज्यूम नहीं करते तो फिर तो फायदा ही नहीं हुआ ना।
ठीक ठीक
ठीक है ना भाई? एक चीज आपके पास Available है लेकिन आप कंज्यूम नहीं कर रहे हैं।
thank you sir.
सही है ना? तो ये इसलिए ठीक है आपके पास अवेलेबल भी हो आप कंज्यूम भी करो तो तब ये सही है भाई?
Okay.
अच्छा अच्छा अब हम आ जाते हैं डायग्राम की तरफ। देखें इस डायग्राम को आप ना एक ही उसमें भी बना सकते हैं इकट्ठा, और आप डिफरेंट मतलब दो डायग्राम में भी बना सकते हैं, या इस ये डायग्राम अगर आप फॉर एग्जांपल इधर टोटल यूटिलिटी ले लें और इधर फिर मार्जिनल यूटिलिटी भी, ठीक है, तो ये ग्राफ आपका तकरीबन इस तरह फिर बनेगा, ये इस तरह। तो आप एक में भी बना सकते हैं, कोई वो पनिशमेंट नहीं है। लेकिन अगर वो आपको अलहदा अलहदा भी दे दे तो आपको पता होना चाहिए कि यार ये डायग्राम है किस चीज का। अब आप देखें, मैं अलहदा अलहदा समझा लेता हूँ आप लोगों को। अब आप देखिए जी, इस डायग्राम में मैंने टोटल यूटिलिटी वर्टिकल एक्सिस पे ले ली, जबकि नंबर ऑफ आइसक्रीम कंज्यूम या नंबर ऑफ यूनिट जो भी यूनिट्स आप लेंगे वो मैंने एक्स एक्सिस पर या हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे ले ली। जैसे जैसे देखें मेरी मैं कंज्यूम करता जा रहा हूँ, एक ये इस तरह दो तीन, ठीक है ना, इस तरह, तो आपकी टोटल यूटिलिटी बढ़ रही है। टोटल यूटिलिटी तो बढ़ रही थी ना, वो डायग्राम से भी वो शो हो रहा था। अब आप देखें डायग्राम से भी वो शो हो रहा था कि आपकी टोटल यूटिलिटी 87, 20, 127, 40, 140 से 150 और फिर 150 और फिर डिक्रीज होना शुरू हो गई। अब आप इधर देखिए, आपकी टोटल यूटिलिटी साथ साथ आपकी ये आप ये बढ़ रही है, ये देखें ये ये ये, लेकिन ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट ये आपका वही सिचुएशन पॉइंट कि इस पॉइंट पे आप पीक पे होते हैं, यानी आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल रहा है इस पॉइंट पे। इस पॉइंट के बाद जब आप सिक्स नंबर यूनिट कंज्यूम करेंगे ना, तो आपकी टोटल यूटिलिटी डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो इधर आप देखिए ये, ये आपका पीक पॉइंट वो 150 वाला पॉइंट, फिफ्थ जो आइटम था ना, फिफ्थ आइटम, वो फिफ्थ आइटम पे हम 150 पे थे, ठीक है जी, और आपकी टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम थी। लेकिन इस पॉइंट के बाद फिर आपकी टोटल यूटिलिटी डिक्रीज होना शुरू हो जाएगी। जैसे जैसे आप नंबर ऑफ यूनिट्स कंज्यूम करते जाएंगे, सिक्स पे आपकी यूटिलिटी डिक्रीज, सेवन पे वो 140 या 135, एट पे तकरीबन 120, और इस तरह वो आपकी टोटल यूटिलिटी डिक्रीज होना शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि वो आप सेटिस्फेक्शन की बजाय आपको डिससेटिस्फेक्शन मिल रहा है। ये पॉइंट तो जी इस डायग्राम में कोई कंफ्यूजन जी, ये टोटल यूटिलिटी वाला डायग्राम में कोई कंफ्यूजन। अब इसके साथ हम मार्जिनल यूटिलिटी वाला भी बना लेते हैं। मार्जिनल यूटिलिटी वाला अगर आप देख लें तो आपकी यूटिलिटी देखें, जैसे जैसे हम नंबर ऑफ यूनिट्स इंक्रीज कर रहे हैं हमारी मार्जिनल यूटिलिटी डिक्रीज हो रही है। वो लॉ ऑफ डिमांड वाला कर्व याद है ना, वो जिस तरह वो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा था लॉ ऑफ डिमांड वाला कर्व, अगर आप देखें तो ये तकरीबन उनसे मिलता जुलता कर्व है, लेकिन वो उसमें नेगेटिव क्वाड्रेंट में नहीं जाता था, जबकि यहाँ पे ये नेगेटिव क्वाड्रेंट में चला गया। वहां डिमांड नेगेटिव नहीं होता था, इधर यूटिलिटी आपकी नेगेटिव हो सकती है, उधर आपका डिमांड ज्यादा से ज्यादा जीरो हो जाएगा, ठीक है, उधर डिमांड नेगेटिव नहीं हो सकती। लेकिन ये कर्व उससे तकरीबन मिलता जुलता कर्व है, वो भी स्लोपिंग डाउनवर्ड था, ये भी आप अगर आप देखें कि जैसे जैसे आप नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ा रहे हैं आपकी यूटिलिटी डिक्रीज हो रही है।
सही है जी। लेकिन अब आप देखें फिफ्थ पॉइंट पे अगर आप देखें तो मेरी utility marginal utility is equal to zero जबकि अगर फिफ्थ फिफ्थ पॉइंट पे मैं देखूँ फिफ्थ पॉइंट पे तो मेरी टोटल यूटिलिटी इधर मैक्सिमम थी। तो ये पॉइंट आप नोट कर ले, वो आपसे पूछ सकते हैं, यार इस तरह वो आपसे बता सकते हैं कि यार फॉर एग्जांपल ये ए पॉइंट ये for example B point for example ये सी पॉइंट ये डी पॉइंट ये ई पॉइंट और ये एफ़ पॉइंट वो आपसे कह सकता है कि यार जरा आप डायग्राम बना बनाए दे दो और कहते यार एक्सप्लेन कर लो। ठीक है तो ये पॉइंट आप लोगों ने ज़रूर लिखना है भाई मेरे कि जिधर मेरी टोटल यूटिलिटी इस पॉइंट पे फॉर एग्जांपल ए पॉइंट पे मेरी टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम है, लेकिन ई पॉइंट पे मेरी मार्जिनल यूटिलिटी ज़ीरो है और ये मेरे पास सिचुएशन पॉइंट है। इसके बाद अगर कोई बंदा कंज्यूम करेगा वही यूनिट तो उसकी यूटिलिटी नेगेटिव में चली जाएगी और आपका ये नेगेटिव क्वाड्रेंट में आ गया ये। ठीक है? तो वही ये वो आपका सिक्स पॉइंट और आपकी यूटिलिटी ये मार्जिनल यूटिलिटी आपकी फिर माइनस फाइव। तो ये था आपका वो डायग्राम। जी, अब आप पूछे शाबाश। जी। जी अबू बकर सलमान, हफ्सा, आयशा, अक्सा, फाकिहा, हारिस, अज़ीज़, इकरा, शाह बच्चे पूछे शाह, इसाक, पूछे यार। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो टाइम पे चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी, कोई इतना हम सही जा रहे हैं अभी। ठीक है तो ये यहाँ से वो अगर वो वो टेक्निकल चला जाता है तो वो आपसे ये पूछ सकता है। व्हाट्सएप पर डिस्कस करेंगे अभी इंशाल्लाह, डिस्कस कर लेता हूँ आप लोगों के साथ, ठीक है। तो इधर आप इसकी फिर वो देख लें। अच्छा अब एक्सेप्शंस ऑफ़ the law कि किन किन चीज़ों पे ये लॉ एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है जी तो कलेक्शंस हॉबी रियर आइटम्स अगर आपको याद हो तो पहले लोग वो कॉइन्स वगैरह जमा करते थे, वो टिकट वगैरह जो हम लगा रहे थे लिफाफे वगैरह पे, वो जमा करते थे। तो इन चीज़ों पर ये लॉ एप्लीकेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल एक बंदा है, उसको ना कॉइन कलेक्शन का वो शौकीन है वो बंदा, ठीक है? तो अगर फॉर एग्जांपल उसको पच्चीस तीस साल पुराना कॉइन मिल जाता है तो उसकी यूटिलिटी ज़्यादा होगी, लेकिन उसके अगेंस्ट अगर उसको ना पचास साल पुराना या सौ साल पुराना पुराना कॉइन मिल जाए तो उसको उससे सेटिस्फेक्शन ज़्यादा होगी मजीद। क्लियर जी?
या एक बंदा है, उसको ना किताबें की कलेक्शन का शौक है, ठीक है ना, या अच्छी अच्छी एंटीक्स का उसको शौक है, या रियर आइटम्स का उसको शौक है तो जितना उसको पुराना पुराना मिलता जाएगा, उतना उनकी सेटिस्फेक्शन बढ़ती जाएगी, ठीक है जी। तो फॉर एग्जांपल एक बंदा है, उसके पास एक किताब है जो कि सौ साल पुरानी है, लेकिन अगर दो सौ साल पुरानी किताब मिल जाए तो उसकी सेटिस्फेक्शन सौ साल वाली किताब से ज़्यादा होगी, उसको ज़्यादा मज़ा आएगा। तो हॉबीज और ईयर कलेक्शन इस पे ये चीज़ें अप्लाई नहीं होती, ठीक है। नॉलेज पे भी ये चीज़ अप्लाई नहीं होती। फॉर एग्जांपल एक बंदा है, जैसे जैसे वो नॉलेज गेन करता है, उसमें मजीद जुस्तजू होती है, वो मजीद कोशिश करता है कि उसको ना वो लर्निंग करे, ठीक है ना। जैसे जैसे वो इल्म हासिल करता जाता है, उसको मजीद तड़प होती है कि वो मजीद इल्म हासिल करता जाए। उसूलन क्या होना चाहिए उसूलन तो डिक्रीज होना चाहिए था, लेकिन उसकी सेटिस्फेक्शन फॉर एग्जांपल वो एक किताब पढ़ता है तो वो कोशिश करता है कि मैं दूसरा किताब भी पढ़ लूँ, वो फिर कोशिश करता है कि मैं तीसरा किताब भी पढ़ लूँ, उसको एंजॉय वो एंजॉय करता है वो जिसको उसको उसको पढ़ने में मजा आता है। तो नॉलेज पर भी ये ला एप्लीकेबल नहीं है। हाँ, अगर एक बंदा फॉर एग्जांपल CAF 2 की किताब एक दफ़ा पढ़ता है तो उसको एंजॉय मिलती है, लेकिन जब वो दूसरी मरतबा पढ़ता है वही किताब, तो फिर ये ला एप्लीकेबल होता है। अगर एक ही किताब वही कई मरतबा पढ़ रहा है, ठीक है ना, कि फॉर एग्जांपल आपने CAF 2 की किताब पहली मरतबा पढ़ी तो आपने ज़्यादा एंजॉय किया, जब दूसरी मरतबा पढ़ ली तो आपको लेस सेटिस्फेक्शन, वही किताब अगर आप पढ़ रहे हो तो लेस सेटिस्फेक्शन, फिर जब तीसरी मरतबा पढ़ रहे हो तो फिर मजीद लेस सेटिस्फेक्शन, ठीक है जी। तो फिर इस सिचुएशन में ला एप्लीकेबल है। लेकिन अगर आप आप डिफरेंट किताबें पढ़ रहे हो और नॉलेज हासिल कर रहे हो तो जैसे जैसे आपके नॉलेज में इजाफा होता जाएगा वैसे वैसे आप ना एंजॉय करते जाओगे, क्लियर। लेकिन मेरे हिसाब से एक और भी आप लिख लो, वेल्थ, वेल्थ पे भी ये ला एप्लीकेबल नहीं है आप इस तरह वेल्थ, ठीक है यार। जैसे जैसे इंसान पैसा कमाता जा रहा है उसकी लालच और ग्रीड उसको मजीद पैसा कमाने पे मजबूर करता है, और जैसे जैसे वो पैसा कमाता जा रहा है उसको ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलती रहती है, ठीक है। तो अगर आज उसने एक लाख कमाया तो वो कल कोशिश करे कि दो लाख, जब वो दो लाख कमाएगा तो उसकी सेटिस्फेक्शन मजीद बढ़ेगी, जब वो अगले तीन तीन लाख कमाएगा तो उसकी सेटिस्फेक्शन बढ़ती जाएगी। तो वेल्थ पे भी ये ला एप्लीकेबल नहीं है। अच्छा सही है यार, मतलब एक्सेप्शन केस एग्जिस्ट करते हैं सुलेमान भाई, ठीक है। अच्छा म्यूजिक पे भी ये ला एप्लीकेबल नहीं होती, ठीक है ना, कि जैसे जैसे इंसान एक बंदा है वो म्यूजिक सुनता रहता है ना, तो वो कोशिश करता है कि यार एक गाना सुन लिया, जब दूसरा सुनते तो मजीद उसको मजा देते हैं। लेकिन अगर वो एक ही गाना बार बार सुन रहा है, ठीक है ना, तो उसकी सेटिस्फेक्शन कम हो रही है। लेकिन अगर वो मुख्तलिफ गाने सुन रहे हैं तो अगर एक गाना वो सुनेगा तो उसको ज़्यादा मज़ा आएगा, दूसरा सुनेगा तो उसको फिर ज़्यादा मज़ा मजीद आएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिन पे ये ला एप्लीकेबल नहीं होती। यार सलेमान भाई एक बात रियल लाइफ में कि ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं, ठीक है ना, शायद आपकी मुलाकात हो चुकी हो कि वो किताबों के बड़े शौकीन होते हैं और वो सारा सारा दिन लाइब्रेरी में पढ़कर इंजॉय करते हैं। तो हर किसी के हर किसी की अपनी टेस्ट होती है भाई, ठीक है ना, ठीक है ना।
यस सर जी बिल्कुल।
तो जी ये ये कुछ एक्सेप्शन हैं, जरा ये देख लें आप। जी। जी भाई पूछे शाबाश। शाबाश बच्चे पूछे। तो ये एक्सेप्शन जी इंपॉर्टेंट है। एक्सेप्शन में काइंडली कोई कंफ्यूजन
मुकम्मल क्लियर सर जी।
ठीक है। आगे आए आप। अच्छा मैंने आपसे कहा था कि हर तकरीबन इकोनॉमिक्स में हर ला में पाँच छह बातें होंगी। Definitions assumptions table diagram exceptions या लिमिटेशन ऑफ़ the law और फिर उसके साथ प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंस ठीक है ना? तो ये प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंस भी वो आपसे सिर्फ़ वो पूछ सकता है कि यार अब ये ला कहाँ कहाँ पे एप्लीकेबल है। जैसे जैसे हम एक यूनिट्स के, एक गुड्स के ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम करते जा रहे हैं तो हर एडिशनल यूनिट हमें लेस सेटिस्फेक्शन देता है मार्जिनल यूटिलिटी हमारी डिक्रीज होती रहती है। तो इसलिए हम कोशिश करते हैं कि अगर हमारी यूटिलिटी डिक्रीज हो रही है तो फिर हम कोशिश करते हैं कि उस प्रोडक्ट पे हम कम खर्च करें। हम अपने एक्सपेंडिचर को कट कर ले उस प्रोडक्ट पे कि अगर मैं जैसे जैसे उस प्रोडक्ट के ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम करता जा रहा हूँ, मुझे लेस सेटिस्फेक्शन मिल रही है तो फिर मैं कोशिश करूँगा कि उस प्रोडक्ट्स को कम बाय कर लूँ और उस प्रोडक्ट पे मैं अपना खर्चा कम कर लूँ। तो ये एक प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंस एक ये है, ठीक है, कि एक चीज़ जो आपको मज़ा कम दे रही है या आपको पता लग रहा है कि यार ये मुझे कम मज़ा दे रहा है, मैं इससे इंजॉय कम ले रहा हूँ, ठीक है ना, तो फिर आप उस पर खर्च एक्सपेंडिचर कम करोगे। दूसरी बात कि लॉ ऑफ़ डिमिनिशिंग यूटिलिटी से डिफरेंट लॉज निकलते हैं, ठीक है ना। For example law of substitution, ये अभी हम लॉ ऑफ़ इक्वल यूटिलिटी इंशाल्लाह वो भी पढ़ेंगे हम, लॉ ऑफ़ डिमांड हम पढ़ चुके हैं, और कंसेप्ट ऑफ़ कंज्यूमर सरप्लस, ये मैं आप हमारा टॉपिक नहीं है लेकिन समझा देता हूँ कि है क्या चीज़, ठीक है। तो ये ला तो हम पढ़ेंगे, law of diminishing marginal utility हम पढ़ चुके हैं, और मैंने आपसे कहा भी था, अगर आपको याद हो कि law of demand, why demand curve sloping downwards, तो हमने अगर आपको याद हो तो हमने दो पढ़े थे, एक इनकम इफेक्ट्स की वजह से और एक सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट्स की वजह से। लेकिन मैंने आपसे कहा था कि तीसरा भी एक पॉइंट है कि जिसकी वजह से आपका डिमांड कर्व स्लोपिंग डाउनवर्ड होता है, और वो लॉ ऑफ़ मार्जिनल यूटिलिटी की वजह से, इस इसी लॉ की वजह से, ठीक है ना। तो अभी हमने देख भी लिया कि लॉ ऑफ़ डिमांड कर्व भी स्लोपिंग डाउनवर्ड होता है और तकरीबन law of diminishing marginal utility curve भी स्लोपिंग डाउनवर्ड होता है। क्यों? क्योंकि जब हम नंबर ऑफ़ यूनिट ज्यादा कंज्यूम करते जाएँगे तो हम फिर उस प्रोडक्ट की डिमांड कम, वो हमें लेस सेटिस्फेक्शन देता है, ठीक है, तो जिसकी वजह से हम उस प्रोडक्ट की फिर डिमांड कम कर लेते हैं। क्लियर जी? वो हमारे लिए चीप बन जाती है, जिसकी वजह से आपका डिमांड कर्व स्लोपिंग डाउनवर्ड होता है। तो लॉ ऑफ़ डिमांड, इससे लॉ ऑफ़ डिमांड कंसेप्ट भी निकलता है, ठीक है जी। लॉ ऑफ़ सब्स्टिट्यूशन हम पढ़ लेंगे और कंज्यूमर सरप्लस में आपको समझा देता हूँ। यार मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल एक दोस्त ने आपसे कहा कि यार फलां जगह पे ना सौ रुपये में बिरयानी, चिकन बिरयानी की प्लेट और तीस रुपए में ना वो आपको ना सेवन अप मिल जाता है, ठीक है ना। तो 130 में ना आप एक चिकन बिरयानी की प्लेट और सेवन अप एंजॉय कर सकते हो, ठीक है जी। अब जब आप उधर से रेस्टोरेंट में पहुँच गए ना तो आपने एक बिरयानी की प्लेट एंजॉय की और साथ सेवन अप रेगुलर आपने एंजॉय किया। जब बिल आया ना तो उसने कहा कि सर बिल जो होगा ना वो 130 नहीं, वो 110 रुपये बनेगा, ठीक है। तो आप कहेंगे तो मैंने तो दोस्त ने मुझे एक सौ तीस एक सौ तीस का था, वो कहेंगे नहीं यार सर बस वो अभी हमने वो पॉलिसी चेंज की और हम लोग को डिस्काउंट वगैरह दे रहे हैं। देखें आपके माइंड में क्या था कि एक सौ तीस रुपये में मैं एक बिरयानी की प्लेट और सेवन अप एंजॉय करूँगा, लेकिन वहाँ तो आपको ना बेनिफिट्स वो एक सौ एक सौ दस में वो आपको मिल रहा है वो चीज़। कहने का मतलब ये कि कंज्यूमर सरप्लस में रहा, वही सेटिस्फेक्शन जो उसके जहन में था कि वो एक सौ तीस रुपये दे के एंजॉय करेगा, वो एक सौ दस में एंजॉय कर रहा है। इस कंसेप्ट को हम कहते हैं कंज्यूमर सरप्लस। वही सेटिस्फेक्शन उसको ना कम प्राइस पे मिल गई। लेकिन ये हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है, सिर्फ इस कंसेप्ट को आप समझे कि कंज्यूमर सरप्लस में रहा, 130 की बजाय वही सेटिस्फेक्शन वो इसको 110 में मिल रहा है। तो इससे कंज्यूमर सरप्लस वाला कंसेप्ट भी निकलता है, ठीक है जी। अब जिन दो पॉइंट्स में कोई कंफ्यूजन, एक अगर जब आपकी यूटिलिटी डिक्रीज होती जा रही है आप उस पर एक्सपेंडिचर कम करते जाओगे। दूसरी बात ये कि law of diminishing marginal utility से डिफरेंस लॉ निकलते हैं, law of substitution, law of demand and consumer surplus. अच्छा, अब ये फिस्कल पॉलिसी में देखो दो तरह की पॉलिसीज होती हैं। एक होती है फिस्कल पॉलिसी जो कि गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, और एक होती है मॉनेटरी पॉलिसी जो कि स्टेट बैंक की पॉलिसी होती है। फिस्कल पॉलिसी में गवर्नमेंट चाहती है कि कहाँ कहाँ से हम रेवेन्यू जनरेट कर ले और उसको किधर हमने एक्सपेंड करना है, सो ठीक है, खर्च करना है उसको। तो अब हुकूमत के पास जो मेन सोर्स ऑफ इनकम होती है वो होती है टैक्सेस, चाहे वो डायरेक्ट फॉर्म में हो चाहे वो इनडायरेक्ट फॉर्म में हो। क्लियर जी? लेकिन अब हुकूमत देखती है कि यार अमीरों के लिए जो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी होती है वो कम होती है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, जबकि गरीबों के लिए मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी ज्यादा होती है। फॉर एग्जाम्पल एक मिलीनियर बंदा है, ठीक है ना, अगर उनसे हजार दो हजार रुपये गुम भी जाए ना तो उसके लिए इतना बड़ा मसला नहीं होगा। लेकिन उसके मुकाबले में एक दिहाड़ीदार बंदा जिसकी मजदूरी ही हजार दो हजार रुपये हो, ठीक है, तो अगर उससे ना हजार पंद्रह सौ रुपये गुम जाए तो उसका तो पूरा बजट हिल जाएगा।
ठीक है? तो कहने का मतलब ये कि अमीरों के लिए पैसे की इतनी परवाह नहीं, ठीक है? उसके लिए मार्जिनल यूटिलिटी कम होती है, जबकि गरीब के लिए मार्जिनल यूटिलिटी ज़्यादा होती है। उससे ना उसके लिए थोड़े पैसे भी वो बहुत होते हैं। इसलिए हुकूमत चाहती है कि अमीरों पे हम ज़्यादा टैक्स लगा लें, ठीक है ना? अगर वो ज़्यादा टैक्स भी देंगे तो उसको इतना कोई मसला नहीं होगा। और गरीबों पे हम टैक्स ना ही लगाएँ, क्यों? या अगर हम टैक्स लगाए भी तो कम लगाए, क्यों? क्योंकि अगर उससे हम ज़्यादा टैक्स कलेक्ट कर लेंगे ना तो उससे ज़्यादा आउटफ्लो होगा मनी का तो वो बेचारे तो खराब हो जाएँगे। जबकि अमीरों के पास तो वैसे भी बहुत ज़्यादा पैसा पड़ा हुआ है तो अगर हम उससे पैसा उठा भी लेना तो इतना बड़ा मसला उनके लिए नहीं होता। तो ये हेल्प कर लेता है ये law of diminishing marginal utility progressive taxation में, ठीक है? प्रोग्रेसिव टैक्सेशन का मतलब ये है कि अमीरों पे ज़्यादा टैक्स क्यों? क्योंकि लिए उसके पास तो वैसे भी बहुत ज़्यादा पैसा पड़ा हुआ है। क्लियर जी? तो उससे अगर हम थोड़ा बहुत पैसा उठा भी ले तो उसके लिए इतना बड़ा मसला नहीं बनेगा। लेकिन और गरीबों पे कम टैक्स तो अगर गरीबों पे या तो हम टैक्स ही ना लगाए या कम टैक्स लगाएँ तो अगर उस पर हम ज़्यादा टैक्स लगाएँगे तो वो डिस्टर्ब हो जाएँगे, इसलिए उस पर या तो ना टैक्स लगाओ या कम टैक्स लगा लो। सही है जी? तो ये इस तरह प्रोग्रेसिव टैक्सेशन में हेल्प कर लेता है। जी तो अब आप पूछें। अच्छा। तकरीबन, लेकिन वो इनडायरेक्ट टैक्सेस की सिचुएशन में आ जाता है ना। देखो भाई मैंने कहा कि वो तो यार इनडायरेक्ट टैक्सेस टेरिफ वगैरह में हाँ ये कमर्शियल और वो उसमें वो हो सकता है। ठीक है, लेकिन उसको फिर वो कमर्शियल में उसको एडवांटेज भी मिलता है ना कि उसमें वो फिर टैक्स क्लेम भी कर सकते हैं, वो फिर अलग टॉपिक है। ठीक है ना? तो गवर्नमेंट देखेगी ना कि अमीर और गरीब के, के पास जो मार्जिनल होती है ना वो डिक्रीज होती जाती है। क्लियर जी? अच्छा मैं पहला पॉइंट समझा लेता हूँ। देखो पहले पॉइंट में मैंने कहा कि अक्सर कि जब एक प्रोडक्ट की यूटिलिटी डिक्रीज होती जाती है ना, आप एक बंदे को पता लग गया कि अब ये मुझे लेस सेटिस्फेक्शन दे रहा है ना तो फिर आप उस पर ना पैसे कम खर्च करोगे। ठीक है ना, आप एक्सपेंडिचर उस प्रोडक्ट पे कम कर लोगे। ठीक है, एक बंदे को पता लग गया कि अब ये प्रोडक्ट मुझे कम सेटिस्फेक्शन दे रहा है, मैं इनसे जो इन, जो मज़ा दे रहा हूँ ना, अब वो मुझे कम दे रहा है तो मैं इस पे पैसे क्यों खर्च करूँ? क्लियर जी? तो आप उस पर एक्सपेंडिचर कट कर लोगे, उस पर एक्सपेंडिचर कम कर लोगे। क्लियर जी? तो ये हमें पता लग जाता है कि फॉर एग्जांपल एक चीज़ वो फॉर एग्जांपल आप एक, एक किताब है जो आप आपने एक दफ़ा पढ़ ली ठीक है ना और आप उसकी दूसरी वर्जन आ गई आपको पता है कि इसका जो दूसरा वर्जन है वो भी सेम पहले वा, वाले वर्जन की तरह है ठीक है ना तो मुझे वही सेटिस्फेक्शन मिलेगी या मुझे उससे कम सेटिस्फेक्शन मिलेगा तो आप एक्सपेंडिचर आप कम कर लोगे उस पर ठीक है तो इसमें ये था। सही है जी तो ये मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर भी कर लूँगा ये मैंने लिख भी लिया। एक चीज़ फ़ैशन में भी हो ना तो या एक चीज़ फ़ैशन में आ भी जाए तो उस पर भी ये लॉ एप्लीकेबल नहीं होता। ठीक है? प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंस ये तो हमने किताब से, अब ये देखें आप, ये ये पास पेपर है इसके। देखें आप। Describe the law of diminishing marginal utility support your answer with the help of a schedule schedule mean table कुछ लोग स्केड्यूल भी बोलते हैं। ठीक है? या अगर वो टेबल भी कुछ लोग बोलते हैं एंड ए डायग्राम ठीक है ना, ये 2017 में। तो उसने अभी आपसे ना शेड्यूल पूछा है भाई। तो आपने शेड्यूल भी बनाना है और साथ डायग्राम भी बनाना है। अगर वो ये शेड्यूल ना पूछता, अगर वो ये शेड्यूल ना पूछता तो फिर मैं I suggest कि फिर आप शेड्यूल ना बनाते, अगर आप बगैर शेड्यूल के डायग्राम बना सकते थे। ठीक है ना? तो जब उसने पूछा तो आप फिर आप लोगों ने बनाना है। ठीक है? अगर वो ये ना पूछता और सिर्फ़ ये इस तरह होता तो फिर मैं सजेस्ट कर रहा था आप लोगों के पास कि यार आप बगैर शेड्यूल के डायग्राम बना लेते, अगर आप बना सकते थे तो। ठीक है ना भाई? तो इस सवाल में कोई कंफ्यूजन शाबाश। ये है ना पास पेपर सुलेमान भाई। अब देखो अब ये कंसेप्ट बेस्ड है ये क्या बेस्ड है?
सर लॉ जो है वो तो हम कॉन्सेप्ट बेस नहीं लिख सकते वो तो हमने वर्ड टू वर्ड ही लिखा है ना ये तो एक यूनिवर्सल थिंग है। बट उसके अलावा जब हम अपने आंसर को सपोर्ट करेंगे तो वो सपोर्ट हम वो कॉन्सेप्ट बेस्ड करेंगे ना सर।
नहीं नहीं नहीं। जी, अगर आप, मैंने देखो भाई, मैंने, अगर आप इकोनॉमिक्स की बहुत किताब सुलेमान उठाना तो उसमें हर किसी ने अपने अपने एग्जांपल दिए। हमारे CAF 2 में तो यही एग्जांपल दिए ना। आप किसी और डायग्राम से उठाना तो उसने कोई और फॉर एग्जांपल टेबल दिया होगा।
सही है ना?
जी सर।
उसने एप्पल की मिसाल दी होगी, ठीक है, ब्रेड की मिसाल दी होगी या किसी और गुड्स की दी होगी, तो उसने उसने कोई और डिशेस उड़ाए होंगे, ठीक है ना? तो आप फिर अगर आपके पास कोई किसी और किताब से या जहन में कोई इस तरह एग्जाम्पल है, ठीक है ना, तो आप वो कर लो, सही। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप ना इकोनॉमिक्स में वर्ड टू वर्ड जिस तरह आप ये जिस तरह मैंने कहा आपको ये डिफिनीशन लिखवा दी है, ठीक है, तो आप ये डिफिनीशन भी लिखते लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो आप किताब वाली सेम वही याद कर लें, सही है भाई। इफ अदर थिंग,
और सर ये डेफिनेशन है, ये लॉ नहीं है।
हाँ हाँ जी जी
ठीक है सर।
ठीक है भाई। देखिए ये इफ अदर थिंग, वो उधर डिफिनीशन और दी ना मैंने आपको ना आसान कर दी।
जी।
If other thing remaining the same, other thing remaining the same क्या था? वही assumptions. And a consumer increases the use of a commodity, the utility of every unit will be less than the utility of previous.
जी बिल्कुल।
ठीक है, अगर आप इस तरह लिख सकते हो या अगर आप इस तरह लिख सकते हो कि यार अगर other thing remaining the same, when a consumer consume more units of a goods, every additional unit will give him less satisfaction. ठीक है ना, सही है भाई। तो जिस तरह हमारे पास कॉर्पोरेट लॉ और या आपकी बी लॉ फॉर एग्जांपल या टैक्स लॉ, तो उधर तो वो तो डिफिनीशन ही वही डिफिनीशन है ना, आप उधर से ऊपर नीचे नहीं जा सकते, ठीक है ना।
जी।
तो इधर तो आप लिख सकते हो अपने वर्ड्स में, लेकिन मीनिंग वही सेम होनी चाहिए, मतलब
नहीं सर, मैं इसी में कंफ्यूज हूँ कि हम अगर इसे लॉ कह रहे हैं तो लॉ में तो हम चेंज एक वर्ड भी नहीं चेंज कर सकते, और अगर डेफिनेशन है तो फिर हम अपनी कर सकते हैं।
नहीं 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 डिफिनीशन कर सकते हो, कर सकते हो, ठीक है ठीक है।
ठीक है सर, थैंक यू सर.
अभी देखो इसलिए तो बस सुलेमान भाई ये तो इसलिए तो ये नॉर्मेटिव साइंस है ना, ठीक है भाई।
हम्म जी सर।
अच्छा अब इस, इस, इस सवाल में काइंडली कोई कंफ्यूजन आपको कंसेप्चुअली कोई ऐसा मसला आ रहा हो या आप, आपको लग रहा हो कि यार ये जो है ना मतलब किस किस तरह इसको ड्राफ्ट करना है, जरा आप बताएँ।
सर ये तो सर ये तो क्रिस्टल क्लियर है सर, इसमें तो कोई रॉकेट साइंस नहीं, उसने तो साफ साफ बताया है।
ठीक है ना, सही है। अच्छा अब दू, दूसरे नंबर पे कि describe the limitation of the law of diminishing marginal utility. अब आप भाई मेरे इसमें आप देखें, आपने ना डिफिनीशन लिखनी है, आपने ना एजम्पशंस लिखने हैं, आपने ना टेबल और डायग्राम या डायरेक्ट लिमिटेशन पे जाना है, ठीक है ना। और उसको ना थोड़ा थोड़ा पांच मार्क्स है ना, तो पांच मल्टीप्लाई बाई वन पॉइंट एट तो पंद्रह चालीस, तकरीबन नौ मिनट्स में ये सवाल आप लोगों ने सॉल्व करना है। अब मैं आपको टेक्निक बताता हूँ कि अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपके पास एक और सवाल रहा रह रहा है, फॉर एग्जाम्पल आपके पास बीस मिनट है, ठीक है ना, और वो सवाल और आपके पास जो पंद्रह मार्क्स का फॉर एग्जाम्पल पांच मार्क्स का ये और दस मार्क्स का एक और रह, रह रहा है ना, तो टोटल हो गया आपके पंद्रह मार्क्स। आपका पंद्रह मार्क्स का पेपर रह रहा है और आपको दस मार्क्स वाला सवाल भी आ रहा है, ठीक है ना, और आपको पता लग गया है कि अगर ये मैं सारा ये सवाल मैं हल करता हूँ तो वो दूसरा सवाल मैं तकरीबन लूज कर लूंगा। तो फिर मैं सजेस्ट ये करता हूँ कि भाई मेरे आप लोगों ने सिर्फ बस फिर इनको ये हेडिंग दे दो जल्दी जल्दी, ठीक है। अगर पांच मार्क्स तकरीबन आपको दो दो ढाई मार्क्स तो मिल जाएंगे और फिर अगले सवाल की तरफ चले जाएं ताकि वो आपको स्किप ना हो। लेकिन अगर वो आपका एक सवाल रह रहा हो और आपको ना भी आ रहा हो तो फिर इस सवाल को फिर डिस्क्राइब मतलब इस तरह हेडिंग दे के दो तीन लकीरों में ये एक्सप्लेन कर लो, इस तरह हेडिंग दे के ये एक्सप्लेन कर लो, ड्रग एंड नारकोटिक्स और इस तरह ये, सही है तो ये टेक्निक्स होती हैं। हाँ। ये 2007 में आया था marginal utility means utility gets from the consumption इसको आप बता रहे how does the concept money में किस तरह अप्लाई होता है और नॉर्मल गुड्स पे किस तरह अप्लाई होते हैं। तो नॉर्मल गुड्स पे तो इस तरह अप्लाई होते हैं कि जब हम एक गुड्स के ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम करते जाएँगे तो हमें एडिशनल यूनिट्स वो कम सेटिस्फेक्शन देता जाएगा। मनी पे ये कि मनी पे ये एप्लीकेबल ही नहीं है। ठीक है कि जैसे जैसे हम नंबर ऑफ़ जैसे जैसे हम मनी कमाते जाते हैं, हमें ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलती जाती है और हम इंजॉय करते रहते हैं। ठीक है ना? तो मनी की सिचुएशन में तो ये ला एप्लीकेबल नहीं है। हाँ आप ये ये पॉइंट भी लिख लो कि जो रिच पीपल होते हैं, उसके लिए मार्जिनल यूटिलिटी कम होती है और अमीरों की, गरीबों के लिए मार्जिनल यूटिलिटी ज़्यादा होती है। बस नॉर्मल गुड्स की सिचुएशन में तो वही law of diminishing marginal utility वाली केस और मनी के केस में कि ये अप्लाई नहीं होता। जी। तो पूछ ले भाई मेरे। सही है जी। तो आप लोगों ने इस चैप्टर में जो पढ़ना है आप लोगों ने अभी तक जो हम पढ़ चुके हैं, अभी तक जो हम इस चैप्टर से पढ़।